Hello everyone, welcome back to my channel Manjil Tak. Friends, gkgs की इस सीरीज में हम लोग टोटल 12000 प्लस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखने वाले हैं विथ एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन के साथ। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इस gkgs की सीरीज में इतिहास, भारतीय राज्य व्यवस्था, भूगोल, अर्थशास्त्र, जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, कंप्यूटर, खेल जगत, विविध सामान्य ज्ञान से जो है चैप्टर वाइज क्वेश्चंस होंगे। और ये जो gkgs की सीरीज है S S C, C G L, C S L, C P O, M T S, stenographer, sub inspector, L I C, R R B group D, R R B N T P C, D S S B, I B P S P O, clerk, Delhi, U P police, U P S I, U P Lekhpal तथा अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो इस gkgs सीरीज का जो प्लेलिस्ट बनेगा वो बहुत ही शानदार होगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग इतिहास विषय को पढ़ेंगे, चैप्टर वाइज पढ़ेंगे। और आज की इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन देखेंगे जो कि है सिंधु घाटी सभ्यता। तो सिंधु घाटी सभ्यता से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पूछे गए हैं या पूछे जाएंगे सब देखने वाले हैं। तो आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है वह है हड़प्पा की सामाजिक व्यवस्था थी। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, समतावादी, दास श्रम आधारित, रंगवर्ण आधारित, जात आधारित। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, हड़प्पा की जो सामाजिक व्यवस्था थी वो समतावादी थी। हड़प्पा की खुदाई से उच्च वर्ग और निम्न वर्ग के लोगों का मकान एक साथ निर्मित मिले, परंतु उनमें कोई भेदभाव का साक्ष्य नहीं मिला। समाज में लोगों का विभाजन था परंतु भेदभाव नहीं था। वे लोग क्या थे? समतावादी थे। क्या थे? समतावादी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स होगा option number A. Next question है आपका, कौन सा कथन हड़प्पा सभ्यता के लिए सही है? ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं, आप लोग देखिएगा, ध्यान दीजिएगा। हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो पशुपति शिव की पूजा करते थे, पशुपति शिव की पूजा करते थे। मोहनजोदड़ो में खुदाई के दौरान मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ यानी कि शिव की मूर्ति है। उनके धार्मिक जीवन में पशुपतिनाथ का विशेष महत्व है, जिन्हें आधुनिक शिव का आदि रूप भी कहा जाता है। तो यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे वो पशुपति को पूजा करते थे, जिनको पशुपतिनाथ या शिव के रूप में मानते थे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स होगा option number C.
Next question है कि निम्न में से कौन सी चीज़ सिंधु घाटी की खुदाई में वाणिज्यिक और आर्थिक विकास का द्योतक है? ऑप्शंस आपके सामने है। तो फ्रेंड्स आप को बता दूं कि सिंधु घाटी की खुदाई में मोहरे जो हैं वो वाणिज्यिक और आर्थिक विकास का द्योतक हैं। सिंधु से अब तक टोटल 2000 मुहरें जो हैं वो प्राप्त की जा चुकी है, जिसमें से लगभग 12000 मुहर सॉरी 1200 मुहर जो है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से।
मोहरों का निर्माण जो है अधिकतर सेलखड़ी से हुआ है। सुदृढ़ व्यापार का अंदाजा आप इस तरह से लगा सकते हैं कि तांबा जो है वो राजस्थान की खेतड़ी की खानों से तथा टिन चांदी अफगानिस्तान से आयात की जाती थी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, मोहरें। मोहरें जो है वो सिंधु घाटी की खुदाई में वाणिज्यिक और आर्थिक विकास का द्योतक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में सबसे पहले खोजा गया शहर कौन सा था? ऑप्शंस आपके सामने हैं हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, पंजाब, सिंधु। तो फ्रेंड्स सिंधु घाटी सभ्यता में खोजा गया पहला शहर जो था वो था हड़प्पा। हड़प्पा की खोज सर्वप्रथम विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। 1921 से लेकर वर्तमान में लगभग 2000 स्थल खोजे जा चुके हैं, जिनमें से सात को महानगर की संज्ञा दी गई है। आपके सात महानगर हैं। इन सात महानगरों को आप लोग एक क्रमशः देखेंगे। पहला महानगर है आपका हड़प्पा। तो फ्रेंड्स हड़प्पा की खोजकर्ता हैं दयाराम साहनी और हड़प्पा आपका किस नदी के किनारे है? रावी नदी के किनारे। इसकी खोज किसने किया? दयाराम साहनी ने। नेक्स्ट महानगर है आपका मोहनजोदड़ो। तो फ्रेंड्स मोहनजोदड़ो का खोज जो है वो रखाल दास बनर्जी ने किया और ये स्थान जो है आपका सिंधु नदी के तट पर है। इसका खोज किसने किया? रखाल दास बनर्जी ने। नेक्स्ट है चन्हुदड़ो। तो फ्रेंड्स चन्हुदड़ो इस स्थान का खोज किया था एम जी मजूमदार ने। किसने? एम जी मजूमदार ने। और ये जो स्थान है ये भी आपका सिंधु नदी के तट पर है, सिंधु नदी के किनारे है। ये महानगर आपका सिंधु नदी के किनारे है। नेक्स्ट है आपका धौलावीरा। तो फ्रेंड्स धौलावीरा का खोज किए थे आर एस बिष्ट ने, आर एस बिष्ट ने। नेक्स्ट आपका महानगर है, नेक्स्ट महानगर है आपका कालीबंगन। तो फ्रेंड्स कालीबंगन का जो खोज है उसको किया था ए घोष ने। किसने? ए घोष ने। और ये आपका घग्गर नदी जो कि प्राचीनता में सरस्वती के नाम से जाना जाता है उसके किनारे है। नेक्स्ट है महानगर आपका था लोथल और इसका खोज किया था डी एस राव ने। किसने किया था? डी एस राव ने। और ये आपका भोगवा नदी के किनारे बसा महानगर है। नेक्स्ट था आपका बनवाली। तो फ्रेंड्स बनवाली का खोज आर एस बिष्ट ने किया था और ये जो शहर है, ये जो महानगर है वो प्राचीन सरस्वती के किनारे बसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न में से कौन सी हड़प्पा की खुदाई में नहीं पाई गई थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं, व्यवस्थित नालियाँ, जलाशय, शिखर रहित मंदिर, किला। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? तो फ्रेंड्स आप सबको बता दूं कि सैंधव सभ्यता विश्व की प्राचीनतम नगरीय सभ्यता थी। कैसी सभ्यता थी? नगरीय सभ्यता, जिसकी विशेषता के रूप में समकोण पर काटती हुई सड़कें, नगर का दो टीला में विभाजित होना, पूर्वी टीला और पश्चिमी टीला, जल निकासी की उत्तम व्यवस्था इत्यादि लिए जाते हैं। लेकिन सिंधु सभ्यता में ना तो किसी विशेष धर्म के साक्ष्य मिले और ना मंदिर जैसी कोई इमारत। तो यहाँ पे हड़प्पा की खुदाई में क्या नहीं मिला था? तो फ्रेंड्स शिखर रहित मंदिर, ये जो है आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता किस वर्ष खोजा गया था? ऑप्शंस आपके सामने हैं 1935, 1942, 1901, 1921। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 1921। हड़प्पा सभ्यता की खोज 1921 ईस्वी में राय बहादुर दयाराम साहनी ने किया था। दयाराम साहनी ने की थी। कब की थी? 1921 में। हड़प्पा जो है वो सबसे पहला खोजा गया शहर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी और आज की हिंदू धर्म की प्राचीन संस्कृति बीच जैविक संबंध किस पूजा से साबित होता है? ऑप्शन हैं पशुपति, इंद्र और देवी माँ, पत्थर, वृक्ष और जानवर, विष्णु और शक्ति, शिव और शक्ति। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, पत्थर, वृक्ष और जानवर। सिंधु घाटी और आज की हिंदू धर्म की प्राचीन संस्कृति के बीच जैविक संबंध पत्थर, वृक्ष और जानवर की पूजा से साबित होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का वह एकमात्र स्थल जहां से कृत्रिम गोदीवाड़ा मिला था। ऑप्शन हैं कालीबंगन, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल। क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो फ्रेंड्स लोथल सैंधव सभ्यता का एक महत्वपूर्ण स्थल था जो आधुनिक गुजरात के अहमदाबाद जिले में स्थित है। सन 1955 से सन 1955 से उन्नीस सौ बासठ ईस्वी के मध्य एस आर राव के निर्देशन में वहां खुदाई की गई। लोथल में पाए गए अवशेष हैं अन्नागार, पशुओं की हड्डियां, तांबा, कांचली मिट्टी के मनके, सोने का एक आभूषण, शंख एवं ईंटों का बना हुआ विशाल घेरा, जिसे एस आर राव ने जहाज़ों का गोदी बताया। जहाज़ों का गोदी बताया। यह विश्व का प्राचीनता प्राप्त गोदीवाड़ा है। यहाँ मिस्र और मेसोपोटामिया से व्यापार होता था। एस आर राव ने बोला कि लोथल लघु मोहनजोदड़ो के रूप में भी जाना जाता है। लोथल को लघु मोहनजोदड़ो के रूप में भी जाना जाता है।
और यहीं से कृत्रिम गोदीवाड़ा मिला। कहाँ पे? लोथल पे। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा लोथल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित पालतू जानवरों में से जो सिंधु सभ्यता के टेरिकोटा में अनुपस्थित था क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शंस हैं भैंस, भेड़, गाय, सुअर। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, गाय। सैंधव सभ्यता के निवासी का संबंध गाय से नहीं था, बाकी सभी जानवरों से था। भैंस, भेड़, सुअर से था, जबकि गाय से नहीं था। गाय का जो संबंध है वो आर्यों का प्रमुख पशु व आर्थिक जीवन का आधार थी। गाय जो है वो आर्यों की प्रमुख पशु व आर्थिक जीवन की आधार थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, इनमें से कौन सा सिंधु शहर जो बिना गढ़ का था, जिसमें कोई किला नहीं था, कौन सा है? ऑप्शंस हैं कालीबंगन, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो। तो फ्रेंड्स चन्हूदड़ो जो है वो मोहनजोदड़ो के दक्षिण में 130 किलोमीटर दूर है। चन्हूदड़ो जो है वो मोहनजोदड़ो से दक्षिण में 130 किलोमीटर दूर स्थित है। इस स्थल की खोज, इस स्थल की खोज 1934 ईस्वी में एनजी मजूमदार ने किया। किसने किया? मजूमदार ने किया। एवं 1935 ईस्वी में, 1935 ईस्वी में मैके द्वारा इस चन्हूदड़ो की खनन किया गया। यहाँ के मकान जो है वो पक्की ईंटों के बने होते थे, जिसमें शौचालय, स्नानागृह, आंगन आदि होते थे। मणिक मुहरे आदि मिलने से ज्ञात होता है कि यह एक औद्योगिक केंद्र रहा होगा, परंतु यहाँ किलेबंदी के कोई भी साक्ष्य नहीं मिले। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा, कौन सा सिंधु शहर बिना गढ़ का है, तो वो है चन्हूदड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता क्या थी? ऑप्शन है प्रकृति की शक्तियों की पूजा, व्यवस्थित शहरी जीवन, देहाती खेती, जाति आधारित समाज। तो फ्रेंड्स आपको पता है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो एक नगरीय सभ्यता थी। कैसी सभ्यता थी? नगरीय सभ्यता। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा व्यवस्थित शहरी जीवन। व्यवस्थित शहरी जीवन जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मकान प्रायः बना होता था, किसका बना होता था? ऑप्शन है पक्की ईंटें, पत्थर, लकड़ी, उपयुक्त सभी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा पक्की ईंटों से। आपको पता है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो एक नगरीय सभ्यता थी, तो इसके जो मकान बने थे वो प्रायः पक्की ईंटों के बने थे। सिंधु घाटी सभ्यता की अन्य विशेषताएं क्या है?
सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी, एक नगरीय सभ्यता थी और इसमें, इस सभ्यता में जो सड़कें थी वो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। नगर जो है वो दो टीलों में विभाजित हुआ करता था, पूर्वी टीला और पश्चिमी टीला। जल निकासी की उत्तम व्यवस्था थी, नाली की बहुत ही बेहतरीन व्यवस्था थी, जिससे यह सिद्ध होता है कि सैंधव सभ्यता जो है सुव्यवस्थित नगरीय सभ्यता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, मानव द्वारा उपयोग किया जाने वाला पहला धातु क्या था? ऑप्शन है एल्युमिनियम, लोहा, तांबा, चांदी। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा? वो होगा तांबा। तांबा जो है वो मानव द्वारा उपयोग किया जाने वाला पहला धातु था। मानव द्वारा उपयोग किया जाने वाला पहला धातु क्या था? तांबा। भारत में नवपाषाण काल और सैंधव सभ्यता मुख्य रूप से ताम्र पाषाण काल के दायरे में रखी जा सकती है। सैंधव सभ्यता के लोग कांसे से भी परिचित थे, जो संभवतः टिन व तांबे को मिलाकर बनाया जाता था। लोहे की खोज उत्तर वैदिक काल में हुई। आपको पता होना चाहिए कि लोहे की खोज कब हुई? उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल में लोहे की खोज हुई। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि देवी माँ की पूजा किससे संबंधित थी? तो फ्रेंड्स देवी माँ की पूजा जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित थी। देवी माँ की पूजा सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित थी। आपको पता होगा कि सैंधव सभ्यता समाज एक मातृसत्तात्मक समाज था। यहाँ से कई टेराकोटा की नारी की मूर्तियाँ मिली हैं, अतः मातृदेवी की पूजा जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या थी? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा नगरीय सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता है नगरीय सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने है, विशाल स्नानागार, अन्नागार, स्तंभहाल, दो मंजिला मकान। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, अन्नागार। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन जो है वो अन्नागार है। मोहनजोदड़ो सिंध के लरकाना प्रांत में सिंध नदी के किनारे स्थित सैंधवा सभ्यता का एक प्रसिद्ध नगर है। क्या मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता का जो है लरकाना प्रांत में सिंधु नदी के किनारे स्थित एक प्रसिद्ध नगर है। इसकी खोज 1922 ईस्वी में, मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में रखाल दास बनर्जी ने किया। मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में रखाल दास बनर्जी ने किया। यहीं से प्राप्त इमारतों में अन्ना, अन्नागार सबसे बड़ा भवन है। यहाँ से प्राप्त विशाल स्नानागार भी एक भवन है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्य वस्तुएं हैं महाविद्यालय भवन, पुजारी की मूर्ति, पशुपतिनाथ शिव की मूर्ति आदि। पशुपतिनाथ शिव की मूर्ति जो है वो भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ। इसके अलावा विशाल स्नानागार, अन्नागार, ये सभी जो इमारतें हैं वो मोहनजोदड़ो से ही प्राप्त हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? ऑप्शंस आपके सामने है।
Sir John Marshall, R D Banerjee, A Cunningham, Dayaram Sahni. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा option number D Dayaram Sahni. Harappa सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? दयाराम साहनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगन स्थित है। कालीबंगन कहाँ पे स्थित है, किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, सिंध, राजस्थान, गुजरात। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है option number C Rajasthan. Kalibangan Rajasthan में घग्गर नदी के किनारे स्थित एक महत्वपूर्ण हड़प्पा कालीन स्थल है। इसकी खोज जो है उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में ए घोष ने की थी। ध्यान दीजिएगा, कालीबंगन की खोज उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में ए घोष के द्वारा की गई थी। यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जुते हुए खेत के साक्ष्य, जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? कालीबंगन से। जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? कालीबंगन से। यहाँ से हल के निशान, हवन कुंड या अग्निकुंड के साक्ष्य भी मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थे? ऑप्शन है मुद्राएं, कांसे के औजार, कपास या फिर जौ। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कपास। हड़प्पावासी जो है वो कपास वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थे, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता जो है उसमें विकसित व्यापार का आधार जो है वो कृषि अधिशेष था। संभवतः वो कपास उत्पादन में अग्रणी थे और अन्य फसलें भी उपजाते थे। ये फसलें हैं चावल, गेहूं, खजूर, तरबूज, मटर, राई इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? ऑप्शन हैं टेराकोटा, कांसा, तांबा, लोहा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है टेराकोटा। टेराकोटा का निर्माण, टेराकोटा का उपयोग जो है वो मुद्राओं के निर्माण में किया गया था। कब? हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में। आपको बता दूं कि हड़प्पा निवासियों के जीवन में व्यापार का बहुत महत्व था। संभवतः यह स्थल अफगानिस्तान मार्ग तथा जल मार्ग, मेसोपोटामिया दोनों मार्गों से व्यापार करते थे। मेसोपोटामिया से मिली मोहरें जिन पर मेलुहा शब्द अंकित है, ये सभी इनकी विकसित व्यापार के प्रमाण हैं। ये सभी मोहरें जो है वो टेराकोटा। टेराकोटा क्या होता है फ्रेंड्स? आग की पकी मिट्टी, आग की पकी मिट्टी, आग की पकी मिट्टी से जो मुद्रा का निर्माण होता था उसको टेराकोटा बोलते थे। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार कहाँ पे पाया गया? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी मोहनजोदड़ो से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस देश ने भारत से मोहनजोदड़ो के प्रसिद्ध नर्तक कन्या की प्रतिमा वापस देने के लिए कहा है? ऑप्शन हैं बांग्लादेश, भूटान, चीन, पाकिस्तान। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पाकिस्तान।
कांसे की नर्तकी की मूर्ति मोहनजोदड़ो लड़काना जिले सिंधु से मिली है, जो वर्तमान में पाकिस्तान का हिस्सा है। अतः पाकिस्तान ने उस पर अपना हक बताते हुए भारत से उसे वापस करने को कहा है। अगला क्वेश्चन आपका है, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी। ऑप्शन है कृषि, व्यापार, चाक पर बनाए गए मिट्टी के बर्तन, बढ़ईगिरी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कृषि। कृषि जो है वो सिंधु अर्थव्यवस्था की सबसे बड़ी ताकत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे प्राचीन सभ्यता का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स ऑप्शंस हैं सिंधु घाटी सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, माया सभ्यता। आपको बताना है कि सबसे प्राचीन सभ्यता का नाम क्या है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मेसोपोटामिया की सभ्यता। मेसोपोटामिया की सभ्यता जो है वो विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता है। मेसोपोटामिया शब्द का यूनानी अर्थ है दो नदियों के बीच। मेसोपोटामिया का शाब्दिक अर्थ है दो नदियों के बीच। दो नदियों के बीच के स्थान को मेसोपोटामिया के नाम से जाना जाता है। यह इराक की दजला और फरात नदी के बीच में पड़ता है। इराक की दजला, ध्यान दीजिएगा, इराक की दजला और फरात नदियों के बीच में पड़ता है क्या? मेसोपोटामिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल पाकिस्तान में है? ऑप्शन है लोथल, कालीबंगन, हड़प्पा, आलमगीर। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option number D, Harappa. Harappa जो है वो वर्तमान में कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, लोथल आपका कहाँ पे है? गुजरात में है। कालीबंगन जो है वो राजस्थान में है और ये जो आपका आलमगीर है ये मेरठ में है। हड़प्पा जो है वो पाकिस्तान के मांटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर स्थित है। यह सबसे पहले खोजा गया हड़प्पा स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा पशुपतिनाथ की। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सही मिलान करना है। मोहनजोदड़ो से क्या प्राप्त हुआ था? विशाल स्नानागार। विशाल स्नानागार। हड़प्पा जो है वहाँ पे पुजारी की मूर्ति प्राप्त हुई थी। कालीबंगन में आपका जुते हुए खेत प्राप्त हुए थे। लोथल जो है वो एक बंदरगाह है। तो इस तरह से आपका मिलान होगा four one three two, option number A इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां कैसी थी? ऑप्शंस हैं चौड़ी और सीधी, सपाट, सक्रिय और टेढ़ी मेढ़ी, सक्रिय और घुमावदार। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा चौड़ी और सीधी। सिंधु घाटी सभ्यता की जो शहरों की गलियां थी वो चौड़ी और सीधी थी। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस नदी के किनारे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के अवशेष पाए गए थे? ऑप्शंस हैं रावी, सिंधु, ब्यास, ए और बी दोनों। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। सैंधव सभ्यता एक विस्तृत भूभाग पर त्रिभुजाकार क्षेत्रों में फैली हुई थी। इस सभ्यता का उत्तरी बिंदु जो है वो मांडा, जम्मू कश्मीर और दक्षिणी बिंदु जो है वो सुतकांगडेकोर मकरान तट है। इस सभ्यता के अब तक लगभग 2000 से अधिक स्थल उल्लेखित किए जा चुके हैं। इसके सबसे अधिक स्थल जो है वो सिंधु और रवि नदी के किनारे स्थित हैं। अतः इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए और बी है, क्योंकि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के अवशेष जो है वो रावी और सिंधु नदी के किनारे पाए गए। अगला क्वेश्चन है आपका, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि है। ऑप्शन हैं तमिल, खरोष्टी, ब्राह्मी, अज्ञात। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा अज्ञात। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अभी तक ज्ञात नहीं की जा सकी, ये अज्ञात लिपि है। अगला क्वेश्चन है आपका, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा इमारत कौन सा था? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पहले भी मैंने इसको बता चुका हूँ। अन्नागार जो है वो मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा इमारत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशाल स्नानागार कहाँ पे मिला? कहाँ पे मिला फ्रेंड्स? मोहनजोदड़ो में। इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मूर्ति सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना थी? ऑप्शन है नटराज, नर्तकी की मृत मूर्ति, बुद्ध या फिर नरसिम्हा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नर्तकी की मूर्ति, जिसको पाकिस्तान ने अभी हाल ही में उसको अपने यहाँ मंगाने के लिए इंडिया से बात किया। मोहनजोदड़ो से नृत्य की कन्या की मूर्ति मिली जो कांसे की बनी हुई थी। इस रचना में हमें सैंधव सभ्यता के लोगों द्वारा धातु गलाने की प्रक्रिया का पता चलता है, क्योंकि कांसा टिन व तांबा को मिलाकर ही बनाया जा सकता है। कांसा जो है वो टिन व तांबा को मिलाकर ही बनाया जा सकता है। दूसरा, इस मूर्ति से उनके उत्कृष्ट शिल्प कला से परिचित होने के प्रमाण भी मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, देवी माता की पूजा संबंधित थी आर्य सभ्यता के साथ, भूमध्य सागरीय सभ्यता के साथ, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ या फिर वैदिक सभ्यता के साथ। इसका राइट आंसर होगा सिंधु घाटी सभ्यता के साथ, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो एक मातृसत्तात्मक सभ्यता थी। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कौन सा है? तो फ्रेंड्स सीधा सा बंदरगाह जो है वो क्या है? लोथल। ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लोथल जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह था। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.